Hello friends, इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं उन 10 चीजों की जो हम सब को रात के खाने में अवर्ट करनी चाहिए हर विक्ति की खाने से जूड़ी अपनी अलग-अलग आदिते होती हैं इसलिए कुछ लोग शाम के समय जल्दी खाना खा लेते हैं जबकि कुछ लोग देर से खाते हैं शरीद पर इन आदतों का तो असर पढ़ता ही है लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपने रात को जो खाना खाया है उसका सीधा असर आपकी नीन पर पढ़ता है जी हाँ, रात को सोने से पहले आपने जो खाना खाया है यदि ठीक नहीं है तो आपको बहुत जल्दी घहरी नहीं नहीं आएगी आयरवेद में माना गया है कि हमेशा सोने से दो घंटे या उससे पहले खाना शरीर के लिए जादा ऊचित रहता है खाने के तुरंट बात सोने से मोटापा बढ़ता है साथ ही हमारा पाचन तंतर भी इससे परबावित होता है वैसे अगर सोने से थोड़ी देर पहले कुछ खाया जाए तो वह चीच ऐसी होने चाहिए जो आजसानी से पच जाए सोने से पहले हाई कैलरी वाला खाना खा लेने से हाट बर्म जैसी समझ से भी हो सकती है इसके अलावा कुछ वस्तुए ऐसी होती है जिनका सेवन सोने से पहले किया जाना शरीर को बहुत अधिक नुक्सान पहुचा सकता है आज हम आपको बताने जा रहे हैं खाने की कुछ ऐसी ही चीज़ों के बारे में जिनका सेवन यदि सोने से पहले किया जाए तो शरीर को बहुत नुक्सान हो सकता है पास्ता एक जट से तयार होने वाला व्येंजन है इसलिए कई बार लोग देर रात को पास्ता काकर सोचाते हैं जबकि पास्ता में बहुत जादा कारू हैडरेट वा अन्य कई ऐसे पधार्त होते हैं जिने शरीर जल्दी से पचा ही नहीं पाता देर रात तक इसके सेवन से कब्ज वा हाइपर एसेड़ेडी जैसी समस्या हो सकती है दूसरी चीज़ जादा मसालेदार खाना या मिर्च युक्त खाना भी रात के समय शरीर में पित्त बढ़ाने का काम करता है जब मिर्ची को अन्य विशेश घटकों के साथ मिलाया जाता है तो ये बहुत स्वास प्रद और लाबकारी होती है लेकिन अधिक मिर्च वो मसाले वाला खाना बहुत हानिकारक होता है तीसरी चीज़ जिसे जॉटतर इंडेञा खाना के बाद खाना पसंद करते हैं जि हाँ मिठाई देर रात को मिठाई खाना भी स्वेश खेट के लिए ठीक नहीं होता है मिठाई खाने से दाद खराब होते है प्लस मोटाबा भी बड़ता है साथी इसका शरीर पर भी काफी नेकारातमक परवाव पड़ता है तो जितना हो सके हमें मिठाई खाने से परेच करना चाहिए रात के समय चौटी चीज जो बच्चों को बहुत पसंद होती है नूडल्स नूडल्स में बहुत हाई कैलरी होती है इसलिए इनका सेवन सोने से पहले नहीं करना चाहिए जब आपको भूक लगती है तो ये एक मातर ऐसा पदार्थ है जो 30 मिनिट से भी कम समय में तैयार हो जाता है लेकिन ये ध्यान रखें कि नूडल्स में कार्भो हाईड़िट बहुत अधिक मातरा में होता है जो वसा में बदल जाता है सोने से पहले नूडल्स खाने से पेट से जुड़ी अनेक समस्या हो सकती है इसलिए सोने से पहले उच्छे वसा युक्तिपदार से दूर रहना चाहिए पाचवी चीज नॉनवेज नॉनवेज प्रोटिन और आइरन का बहुत अच्छा स्तरोत है यही कारण है कि रात के समय इसकी अधिक मातरा लेने पर शांत और आरमदाइक नीन नहीं आती है चटी चीज जादा फाइबर वाली सबजियां या खात पतार्थ जैसे ब्रोकली, प्यास, पत्ता गुबी आदी का सेवन रात को सोने से पहले नहीं करना चाहिए दरस्तल इन में जल्दी ना पचने वाले फाइबर रेशे की मातरा बहुत अधिक होती है इस वज़े से आप बहुत अधिक समय तक पेट बढ़ा हुआ मैसूस करते है रात में याने खाने से पाचन तंतर में फाइबर की गदी बहुत कम होती है इसके करण पेट फूलने जैसी समझा हो सकती है साथवी चीज, बर्गर बर्गर में अधिक मातर में वशा होता है यानि के फैट होता है इसी वज़े से रात के समय इसे खाने से इसका ठीक से पाचन नहीं हो पाता है इससे पेट से जुड़ी कई तरह की बिमारी हो सकती है इसके बात आता है स्नेक्स इसनेक्स, चिप्स आदी का सेवन भी सोने से पहले करने से शरीर को बहुत नुक्सान होता है क्योंकि इन में बहुत अधिक मातरा में मोनो सोडियम, गलूटामेट होता है इसके कारण नीन से संबंदित कई परकार की समस्या आ सकती है सोने से पहले कभी भी डार्क चॉकलेट नहीं खाना चाहिए डार्क चॉकलेट में कैफीन और अन्न कई ऐसे पदार्थ होते हैं जो दिल की कारण करने की शमता को बढ़ा देते हैं जिसके कारण गहरी नीन नहीं आपाती है और मस्टिस्क भी शांत नहीं रह पाता है आखरी चीज है पीजा रात को खाने पर शरीर के लिए पीजा को पचाना बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि पाचन तंतर को दिन के समय ही इसे पचाने के लिए बहुत अधिक मेहनत करनी पड़ती है तो कलपना कीजिए कि जब आप शाम के समय पीजा खाते हैं तो आपके पाचन तंतर को कितनी मेहनत करनी पड़ती होगी जबकि ये पाचन तंदर के आराम का समय होता है पीज़ा में चिकनाई बहुत अधिक महोती है इसमें जो घटक होते हैं उनमें बहुत अधिक मातरम में एसिड होता है जिसके कारण हार्ट बन का खत्रा बढ़ जाता है जो फ्रेंड्स ये थी वो 10 चीज़े जो हम सभी को रात के समय खाने में आवड करनी चाहिए वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक और शेयर दरूर कर दिना और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए